नमस्कार, मैं हूं विजया और आप देख रहे हैं FilmiBeat. Inder Kumar बॉलीवुड के एक ऐसे अभिनेता जो सलमान के बेहद करीबी थे। एक ऐसे अभिनेता जो अपनी गिनी चुनी फिल्मों के लिए ही जाने जाते थे। बॉलीवुड में उन्हें कुछ खास पहचान नहीं मिली थी। अभिनेता Inder Kumar हमारे बीच नहीं हैं। आइए आपको बताते हैं उनकी अनसुनी कहानियाँ। 26 अगस्त 1973 को जन्मे Inder Kumar को बॉलीवुड में ज़्यादा पहचान नहीं मिली। वो एक supporting actor के तौर पर ही नजर आए। Salman Khan के को स्टार रहे Inder Kumar का पिछले साल जुलाई 2017 में निधन हो गया था। कहा जा रहा था कि उनका निधन हार्ट अटैक की वजह से हुआ था। एक ऐसा किस्सा बताते हैं जिसने Inder Kumar का करियर बर्बाद कर दिया था। Wanted और Tumko Na Bhool Paayenge में Salman Khan के साथ जोड़ी बनाने वाले Inder Kumar ने फिल्म Masoom से अपने करियर की शुरुआत की थी। इंदर Salman Khan के बेहद करीबी थे। इंदर के मुश्किल दौर में Salman Khan ने ही उनकी मदद की थी। कुछ फिल्मों में lead actor के तौर पर काम करने वाले इंदर की फिल्में फ्लॉप रहीं। जब इंदर लीड रोल के तौर पर नहीं चले तब उन्हें मजबूरन सपोर्टिंग हीरो के रोल करने पड़े। स्टार बनने के लिए इंदर ने काफ़ी मेहनत की, लेकिन ऐसा हो नहीं पाया। फिल्म मसीहा के एक सीन ने इंदर का करियर बर्बाद कर दिया था, साथ ही उनकी जिंदगी भी। माना जाता है कि मेकर पार्थो घोष की फिल्म मसीहा में इंदर सुनील शेट्टी के साथ काम कर रहे थे। फिल्म में हेलीकॉप्टर का एक सीन था। इंदर हेलीकॉप्टर से खुद का स्टंट कर रहे थे। अचानक इंदर उड़ते हुए हेलीकॉप्टर से नीचे गिर जाते हैं। डॉक्टर ने उन्हें इस चीज़ के लिए तीन साल का बेड रेस्ट कर दिया था। तीन सालों तक फिल्मों से दूर रहे इंदर। तीन सालों के अंदर इंदर का करियर बर्बाद हो गया। एक इंटरव्यू में इंदर ने कहा था कि शूटिंग के दौरान वो हेलीकॉप्टर से गिर गए थे। डॉक्टर ने उन्हें तीन साल बेड रेस्ट बोला। इंदर की जिंदगी की मुश्किलें बढ़ रही थी। इंदर रेप के आरोप में अरेस्ट कर लिए गए थे। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा था कि जब मुझे अरेस्ट किया गया था, मेरी बेटी बीमार पड़ गई थी। मेरी पत्नी पल्लवी ने कई लोगों से गुजारिश की कि वो मेरी बेल करवा दे, लेकिन कोई नहीं आगे आया। इंदर कहते हैं कि मेरे पास इतने पैसे नहीं थे कि मैं किराए का घर ले सकूं। मेरा सामान गोदाम में पड़ा था और हम एक दोस्त के घर पर रह रहे थे। उन्होंने कहा था कि सिर्फ एक शख्स उस वक्त हमारे साथ खड़ी थी, वो थी डॉली बिंद्रा। उनके अलावा फिल्म इंडस्ट्री से किसी ने मुझे एक फ़ोन नहीं किया। उनका कहना था कि इस केस के चलते इंदर के सारे पैसे ख़त्म हो चुके थे। एक इंटरव्यू में इंदर ने बताया था कि उनके पास बैंक में एक भी पैसा नहीं बचा था। वकीलों को फीस देने के लिए उन्होंने अपनी कार तक बेच दी थी। इतने बुरे वक्त में इंदर की मदद के लिए कोई नहीं था। खबर ये आई थी कि इंदर को बिग बॉस का ऑफर आया था, लेकिन Salman Khan ने उन्हें बिग बॉस में आने से मना कर दिया था क्योंकि सलमान को उनकी हेल्थ कंडीशन के बारे में पता था।
आर्थिक तंगी से जूझ रहे इंदर ने सलमान पर भरोसा किया था और ये ऑफर ठुकरा दिया था। बॉलीवुड एक्टर Inder Kumar अब इस दुनिया में नहीं है। Salman Khan, सनी देओल जैसे बड़े सितारों के साथ काम कर चुके बॉलीवुड के इस एक्टर की मौत की खबर ने सभी को हिलाकर रख दिया था। इंदर ने बॉलीवुड में लगभग 20 फिल्मों से ज़्यादा की हैं। इंदर पर कुछ समय पहले रेप का आरोप भी लगा था, जिसके बाद वो काफ़ी विवादों में थे। इसके अलावा इंदर एक बार फिर चर्चा में आए जब उनका एक वीडियो वायरल हुआ था। इस वीडियो को देखकर लगा कि उन्होंने आत्महत्या की है। बताया जा रहा था कि शायद उन्होंने इसे आत्महत्या से पहले खुद से रिकॉर्ड की है। माना जा रहा था कि वीडियो इंदर के मरने से ठीक पहले का था। इस वीडियो को देखने के बाद हर किसी के मन में यही सवाल आ रहा था कि क्या Inder Kumar ने आत्महत्या की थी। उन्होंने Gaja Gamini, घूंघट, Maa Tujhhe Salaam, Kahin Pyaar Na Ho Jaaye, ये दूरियां जैसी फिल्मों में काम किया, लेकिन इन फिल्मों में भी उन्हें कुछ खास सफलता नहीं मिली। इसके अलावा वो टीवी में भी नजर आए। तो इस तरह इंदर अपनी पूरी लाइफ स्ट्रगल करते रहे और एक दिन दुनिया को अलविदा कह दिया। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।